Hi everyone, welcome back in a Big Data Analytics course. And in this course हम Hive कर रहे थे जिसमें हमने डेटा टाइप्स किया, डीडीएल करा जिसमें क्रिएट की थी हमने tables और डेटाबेस को। उसके बाद डेटा कैसे इंसर्ट होता है, लोड होता है, अपडेट होता है, डिलीट होता है, वो डीएमएल में हमने देखा। इन सबसे अपन क्या कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं। But now we are going to explore some Hive QL features for querying and analyzing the data. मतलब डेटा को क्वेरी कैसे किया जाए और उसको एनालाइज कैसे किया जाए, तो उसके लिए हमें सीखना है टेबल जॉइंस क्या होते हैं। ठीक है, तो इन दिस वीडियो हम देखने वाले हैं table joins in Hive. Mainly यही पर्पज है अपना क्वेरी करना एंड एनालाइज करना। उसके लिए हमें क्या चाहिए, जॉइंस चाहिए। तो Joining tables in Hive, जिसके अंदर फर्स्ट नंबर पे आता है आपका इनर ज्वाइन। ठीक है, अभी एक्सप्लेन करते हैं आपको one by one. So basically क्या कर रहा है, ये दो टेबल को कंबाइन कर रहा है, यानी कंबाइन करता है, रिट्राइव करता है उनके रिकॉर्ड्स को from the multiple tables we use in a Hive join. For example देखो, एक कस्टमर की टेबल है, ठीक है, और एक है ऑर्डर्स की टेबल, यानी कि कस्टमर का नेम हो सकता है, एज हो सकता है, उसकी आईडी हो सकती है। इसी प्रकार ऑर्डर का क्या होगा, ऑर्डर की आईडी होगी, ठीक है, और ऑर्डर की अमाउंट होगी, कितना आपने कितने रुपए का ऑर्डर किया, ठीक है। इनके बीच में मैं ज्वाइन लगाने वाला हूँ। तो देखो सी, सी जो है अपना ये कस्टमर के लिए है ऑब्जेक्ट और ऑर्डर्स के लिए ओ है, तो सी डॉट आई डी आ गई, सी डॉट नेम आ गया, सी डॉट एज आ गया एंड ओ डॉट अमाउंट आ गया। फ्रॉम कस्टमर सी ज्वाइन कर रहा हूँ मैं ऑर्डर्स टेबल को, ठीक है। किस बिहाफ पर कर रहा हूँ, क्या कंडीशन लगा रहा हूँ मैं, मैं लगा रहा हूँ कि जो कस्टमर की आईडी है वो ऑर्डर की कस्टमर आईडी, क्योंकि ऑर्डर की आईडी भी है और ऑर्डर के अंदर एक कॉलम होगा जिसमें कस्टमर आईडी होगा, जिससे पता चलेगा कि ऑर्डर किसने किया है। तो अगर ये दोनों इक्वल है तो उन सबको मैं उन सारे रिकॉर्ड्स को कंबाइन कर दूँ। फॉर एग्जाम्पल देखो, यहाँ देखो साहिल नाम से एक आईडी निकली अपनी, ठीक है, इनमें नेम आ गया, सॉरी आईडी आ गई, नेम आ गया, एज आ गया और अमाउंट आ गई, ठीक है। तो साहिल ने एक ऑर्डर किया, उसकी एज आ गई एंड उसकी अमाउंट आ गई। एंड फर्दर एक और साहिल है, ऐसा क्यों? क्योंकि हो सकता है कि साहिल ने एक और ऑर्डर किया हो, ठीक है, तो दोनों रिकॉर्ड कंबाइन कर रहा है। एक तो देखो ये तीन चीज़ तो ये लेके आ ही रहे हैं, ठीक है, कस्टमर क्लास से, टेबल से, और ऑर्डर, ऑर्डर से क्या लेके आ रहा हूँ मैं, अमाउंट लेके आ रहा हूँ। तो इन सबको इन्होंने ज्वाइन कर दिया कि साहिल ने जो जो ऑर्डर किए हैं उनकी अमाउंट शो कर दिया यहाँ पर, और जैसे अमन ने और राज ने जो ऑर्डर किया है उसकी अमाउंट शो कर दे, उनकी एज शो कर दे, उनकी आईडी शो कर दे। तो ये काम कर रहा है अपना इनर ज्वाइन। सेकंड है अपना लेफ्ट आउटर ज्वाइन, यानी कि अगर जब आप दो टेबल को कंबाइन करते हो ना, तो यहाँ पर क्या होता है, लेफ्ट साइड में जो टेबल आपकी रहेगी उसके सारे रोज दिखाए जाएंगे, इवन if अगर उसका कोई मैच नहीं करता है। लाइक अपन ने आईडी को ऑर्डर की कस्टमर आईडी से मैच किया, सपोज करो अगर मैच ही ना करे तो, उस केस में क्या होगा, उस केस में लेफ्ट आउटर ज्वाइन में क्या होगा कि लेफ्ट रो में लेफ्ट टेबल की जितनी भी रोज है उन सबको दिखाया जाएगा, बट राइट साइड की नहीं दिखाया जाएगा। यही बोला if there are no matches in the right side still it returns all rows from the left table. Example से समझते हैं, एग्जाम्पल से क्लियर होगा आपको। देखो यहाँ पर आईडी करी, नेम करा, अमाउंट कर रहा हूँ ऑर्डर की से, एंड ऑर्डर से क्या कर रहा हूँ, डेट निकाल रहा हूँ। From customer left outer join है ये, ऑर्डर कर रहा हूँ ओ से ऑन इस वाली कंडीशन के ऊपर। तो इसमें क्या होगा कि लेफ्ट साइड के सारे यानी कि कस्टमर के तो सारे दिखाए जाएंगे, हो सकता है कुछ लोगों ने ऑर्डर नहीं किया, उस केस में क्या होगा, फिर भी उन कस्टमर के नेम दिखाए जाएंगे, बिल्कुल दिखाए जाएंगे कि लेफ्ट साइड में कस्टमर राइट साइड में क्या है, ऑर्डर है। देखो लेफ्ट आउटर ज्वाइन के लेफ्ट में है कस्टमर और इसके राइट में लिखा है अपन ने ऑर्डर्स, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग देखो मनीष और सोनिया नाम दो बंदे हैं जिन्होंने ऑर्डर नहीं किया, मतलब ये दो बंदे हैं साहिल और राज जिन्होंने ऑर्डर किया था, उनकी डेट आ गई, अमाउंट आ गई, बट इन दोनों ने ऑर्डर नहीं किया क्योंकि हो सकता है साहिल और राज पे करने वाले हैं मनीष और सोनिया के पैसे। सोनिया पेमेंट क्यों नहीं कर रही है, मनीष पेमेंट क्यों नहीं कर रहा है, मजे कर रहे हैं वो। चलो इस बार ट्रीट हो सकता है साहिल एंड राज की तरफ से हो। तो इस केस में देखो इन्होंने पेमेंट नहीं किया, ऑर्डर नहीं किया, तो इनके नल आ रहे हैं, बट स्टिल देखो मनीष और सोनिया शो हो रहा है क्योंकि अपन लेफ्ट आउटर ज्वाइन लगा दिया है, तो लेफ्ट साइड के सारे नेम आईडी दिखाए जा रहे हैं, बट राइट साइड में अमाउंट और डेट नहीं है तो इनमें नल आ गया। ऐसे ही होता है एक right outer join. Now in the right outer join के अंदर क्या होता है, return all the rows from the right table even if there are no matches in the left table. Left table में मैच नहीं फिर भी राइट साइड की सारी रोज को दिखा जाएगा। तो वही अपना कस्टमर आईडी, नेम, अमाउंट आ गई ऑर्डर की, अमाउंट आ गई डेट की, from customer C and right outer join लगाए ऑर्डर के ऊपर। राइट साइड में क्या है ऑर्डर, यानी ऑर्डर जो जो हुए हैं उन सब के नाम दिखा दो और जिन लोगों ने ऑर्डर नहीं किए उनके नाम हटा देना, क्योंकि यही तो बात हुई है कि जितने भी रिटर्न करने हैं सारे किसके रिटर्न करोगे राइट साइड के, अगर मैच ना भी करे तो। तो देखो मनीष और सोनिया दो थे जिन्होंने ऑर्डर नहीं किया था, लेकिन साहिल और राज ने तो किया था, इसलिए देख लो मनीष और सोनिया का नाम नहीं आया, बाकी दो का नाम आ गया। और राइट साइड के जितने भी ऑर्डर्स किए गए थे, दो ही ऑर्डर किए गए थे, ठीक है, इनके द्वारा, और इनकी पेमेंट आ गई, इनकी डेट आ गई। तो ये लग गया अपना राइट आउटर ज्वाइन। ऐसा ही एक और होता है, लास्ट है full outer join. It combines the record of both left and right outer join table that fulfills the join condition. यानी कि लेफ्ट आउटर ज्वाइन का जो रिजल्ट आया और राइट आउटर ज्वाइन का जो रिजल्ट आया, उन दोनों को कंबाइन कर दो तो क्या बनेगा, फुल आउटर ज्वाइन। देखो कैसे, यहाँ मैंने कंडीशन लगाई, आईडी, नेम, अमाउंट आ गई ऑर्डर की और डेट आ गई ऑर्डर की, from customer full outer join order लगाया, टेबल अपनी orders O on this condition. तो इस केस में देखो साहिल, राज, मनीष एंड सोनिया आ गई। ये कहाँ से आया पूरा चार लाइनें, ये चार रिकॉर्ड कहाँ से आए, ये लेफ्ट से आए। तो राइट से क्या आया फिर, राइट से आएंगे दोबारा साहिल और राज। तो देखो दोबारा यहाँ पे लिख के आ गया साहिल एंड राज का, ये दो रिकॉर्ड और आ गए साहिल और राज के, और ये ऊपर वाले लेफ्ट के हैं चारों और ये नीचे वाले राइट के। तो दोनों को कंबाइन कर दिया किसने, फुल आउटर ज्वाइन।
तो ये थी हमारी सिंपल सी प्लेलिस्ट, सिंपल सी वीडियो। अगर आपको मज़ा आए तो एक लाइक बनता है, और प्लीज़ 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 इस प्लेलिस्ट को अपने फ्रेंड्स के साथ, क्लासमेट्स के साथ जरूर जरूर शेयर करो। एंड I think सारे टॉपिक मैंने कवर अप कर दिए। अगर कोई टॉपिक बाय चांस रह गया है, please I request comment section में बताओ ताकि अपन उसको भी कवर अप कर ले। So thank you so much watching this playlist. आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपने स्टार्टिंग से देख लेकर अब तक देखी है या कोई बंदा ये वाली भी वीडियो देख रहा है तो थैंक यू सो मच, दिल से शुक्रिया इतना सारा प्यार और सपोर्ट देने के लिए। मिलते हैं कोई नई प्लेलिस्ट में, नए सिरे से स्टार्ट करेंगे। थैंक यू सो मच। ये प्लेलिस्ट यहीं एंड होती है। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में।